नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी कक्षा नौ समकालीन भारत भाग एक पाठ्य पुस्तक के पाठ एक Bharat Aakar व sthiti, इसके प्रश्न उत्तरों पर चर्चा की जाएगी, क्योंकि इसके जो पाठ पर चर्चा है हम कल कर चुके हैं और आज इसके पाठ आधारित प्रश्नों पर चर्चा की जाएगी और साथ ही साथ इसके जो क्वेश्चन आंसर है, प्रश्न उत्तर हैं, कुछ जो शॉर्ट नोट्स बन सकते हैं उन पर भी एक अलग से चर्चा की जाएगी। साथ ही साथ मैं आप सब लोगों को बताना चाहता हूं कि हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कक्षा छः, सात, आठ, नौ, दस के एन सी ई आर टी किताबों के आधार पर किसी न किसी एक पाठ पर रोज़ चर्चा की जा सकती है। आप अगर कक्षा आठ, नौ, दस या प्रतियोगी परीक्षाओं में भी यहाँ से प्रश्न बार-बार पूछे गए हैं, अगर आप इन सब चीज़ों से संबंधित हैं तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल से जुड़ करके आ, अपना ज्ञानवर्धन कर सकते हैं। आइए चर्चा शुरू करें कि Bharat Aakar व sthiti, इंडिया साइज एंड लोकेशन के विषय में यहाँ पर कौन-कौन से पाठ आधारित प्रश्न पूछे गए हैं कक्षा नौ वालों से। प्रश्न पहला ही प्रश्न पूछा गया है, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती? हमने देखा था कि कर्क रेखा राजस्थान, राजस्थान के सॉरी गुजरात, गुजरात के बाद राजस्थान, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम से होकर गुजरती है। तो इसमें राजस्थान से होकर गुजरती है, उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है, जबकि छत्तीसगढ़ एवं त्रिपुरा से होकर कर्क रेखा गुजरती है। आप कह सकते हैं इसका सही जो उत्तर है नहीं गुजरती है, पूछा गया था उड़ीसा होगा। भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? आप लोगों ने देखा था अक्षांश एवं देशांतर। भारत का जो पूर्वी देशांतर है वह सत्तानवे अंश और सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम की सीमाएं किस देश को छूती हैं? ऑप्शन में है चीन, भूटान, नेपाल, म्यांमार। ये सब की सीमाएं नेपाल के साथ छूती हैं। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएं नेपाल के साथ छूती हैं। ग्रीष्म, ग्रीष्मकाल में यदि आप कवरावती जाना चाहें तो किस केंद्र शासित प्रदेश में जाएंगे? पांडुचेरी, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप और दमन। लक्षद्वीप की राजधानी है कवरावती। तो आप अगर ग्रीष्मकाल में कवरावती जाते हैं तो आप लक्षद्वीप समूह की राजधानी में जाएंगे या लक्षद्वीप समूह में जाएंगे। अगला प्रश्न यहाँ पर है, मेरे मित्र ऐसे देश के निवासी हैं जिस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती, आप बताइए वह कौन से देश के हैं? भूटान की सीमा भारत के साथ लगती है, बांग्लादेश एवं नेपाल की सीमा भी भारत के साथ लगती है, इसलिए यहाँ पर जो सही आंसर होगा वह तजाकिस्तान होगा।
क्योंकि जो यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है कि आ, उसकी सीमा, उस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती, तो तजाकिस्तान की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है। आइए आगे चर्चा करें। अगला प्रश्न देखें, संक्षिप्त में उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह के नाम बताइए। दक्षिण में कौन-कौन से द्वीपीय देश हैं जो हमारे पड़ोसी देश हैं? आप देख सकते हैं कि अरब सागर लक्षद्वीप, अरब सागर में लक्षद्वीप है, बंगाल की खाड़ी में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। दक्षिण में श्रीलंका तथा मालद्वीप द्वीपीय देश हमारे पड़ोसी देश हैं। अगला प्रश्न था, उन देशों के नाम बताइए जो क्षेत्रफल में भारत से बड़े हैं। छह देश भारत से बड़े हैं क्षेत्रफल में। हमने देखा था रूस सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल में, सर्वाधिक क्षेत्रफल रूस के पास है। उसके बाद कनाडा क्षेत्रफल में द्वितीय बड़ा देश है। तीसरे नंबर पर अमेरिका है जो बड़ा देश है क्षेत्रफल के आधार पर। चीन का स्थान चौथे नंबर पर है क्षेत्रफल के आधार पर, लेकिन जनसंख्या के आधार पर चीन प्रथम स्थान पर है। ब्राजील पाँचवें नंबर पर और ऑस्ट्रेलिया के पास छठे नंबर का क्षेत्रफल है और भारत क्षेत्रफल में सातवें नंबर का देश है या नहीं, सातवां बड़ा देश है भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगला प्रश्न है, हमने उत्तर पश्चिमी, उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी पड़ोसी देशों के नाम बताइए। हमारे उत्तर पश्चिमी, उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी पड़ोसी देशों के नाम बताइए, मतलब जो हमारे पड़ोसी देश हैं। उत्तर पश्चिम में देखें तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और उत्तरी देश जो हैं चीन, नेपाल एवं भूटान और उत्तर पूर्व में जो है म्यांमार एवं बांग्लादेश। इस प्रकार से ये सात पड़ोसी देशों के विषय में हमने चर्चा की थी पाठ के चर्चा के दौरान। अगला प्रश्न है, भारत किन किन राज्यों से, भारत के, भारत में किन किन राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है? आप देख चुके हैं कर्क रेखा गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम से होकर गुजरती है। यहाँ पर राजस्थान नहीं दिया है, आप लोग राजस्थान को भी याद रखें। आठ राज्यों से होकर गुजरती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। इसके बाद अगला प्रश्न आप देखें, प्रश्न नंबर तीन है, सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में गुजरात के पश्चिमी भाग की अपेक्षा दो घंटे पहले होता है, जबकि दोनों राज्यों में घड़ी एक ही समय दर्शाती है। स्पष्ट कीजिए। गुजरात और अरुणाचल प्रदेश का समय दो घंटे का अंतर है। गुजरात की अपेक्षा अरुणाचल प्रदेश दो घंटे पहले सूर्योदय हो जाता है, किंतु फिर भी दोनों राज्यों की घड़ियां एक समय दिखाती है। पृथ्वी अक्षांश, एक अक्षांश घूमने में चार मिनट का समय लेती है, इसलिए पंद्रह अक्षांश घूमने में पृथ्वी एक घंटे का समय लेती है। भारत का अक्षांशीय विस्तार तीस डिग्री से अधिक है और इसलिए देश के सबसे पूर्वी तथा सबसे पश्चिमी भाग के बीच दो घंटे का अंतर है, किंतु भारत के सभी भागों में घड़ियों में एक ही समय दिखाई देता है, क्योंकि भारतीय मानक समय जो है साढ़े बयासी अक्षांश के अनुसार निर्धारित किया गया है। इसलिए गुजरात और अरुणाचल प्रदेश ही के राज्यों में घड़ियाँ एक समान दिखाई देती हैं। मतलब वहाँ स्थानीय समय न मान करके पूरा एक मानक समय जो देश का निर्धारित किया है, घड़ी उसी आधार पर चलती है, जबकि सूर्योदय पूर्व में होने के कारण अरुणाचल में जल्दी हो जाता है, जबकि गुजरात भारत के पश्चिम में है तो वहाँ तक सूर्य की किरणों को आने में लगभग दो घंटे और समय लगता है। हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति इसे किस प्रकार लाभ पहुंचाता है या लाभ प्राप्त हुआ है भारत को हिंद महासागर से? भारतीय भूखंड पृथ्वी की पश्चिमी एशिया के केंद्र में स्थित है। भारतीय भूखंड जो है पश्चिम एशिया के केंद्र में है, जो भाग एशिया महाद्वीप से जुड़ा है। भू मार्ग एवं पर्वतीय क्षेत्र की सहायता से वही भाग इसके उत्तर, पश्चिम एवं पूर्व दिशा में इसके पड़ोसी देशों से जोड़ता है। दक्षिण प्रायद्वीपीय भाग हिंद महासागर के अंदर दूर तक चला गया है, जिससे भारत को पश्चिमी तट से पश्चिम एशियाई देश, अफ्रीका और यूरोप तथा दक्षिण पूर्वी तट से पूर्व एशिया के देशों के साथ नज़दीकी संबंध बनाने में मदद मिलती है। भारत की सामरिक स्थिति ने प्राचीन समय से ही जल एवं थल मार्ग के विचारों एवं सामान के आदान प्रदान में सहायता की। यही कारण है कि हिंद महासागर भारत की स्थिति अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगला पॉइंट इसी में दिया गया था कि उत्तर में पर्वतों के आर पार जाने वाले दर्रों से प्राचीन यात्रियों के आने जाने का मार्ग मिलता था। उपनिषदों, रामायण, पंचतंत्र की कहानियों में भारतीय अंकों और दशमलव प्रणाली संबंधित विचार इसी माध्यम से विश्व के अन्य भागों तक पहुँचा था। अगला इसी का पॉइंट है कि मसाले हैं, मलमल है, इन सब का व्यापार, अन्य सामान का व्यापार भारत से अन्य देशों को ले जाया जाता था। दूसरी ओर यूनानी मूर्तिकला पश्चिम एशिया के विभिन्न प्रकार के गुंबद एवं मीनार बनाने की भवन निर्माण कला देश के विभिन्न भागों में देखी जा सकती है। अगला पॉइंट इसी में हिंद महासागर में किसी भी अन्य देश का समुद्र तट भारत जितना बड़ा नहीं है। वास्तव में हिंद महासागर भारत की एक महत्वपूर्ण स्थिति के कारण इस महासागर का नामकरण भारत के नाम पर सही ठहरता है। ये चर्चा थी हिंद महासागर के विषय में। अब हमें कुछ चर्चाएँ और करनी है, देखना है अरब सागर और बंगाल की खाड़ी। ये आपको मानचित्र की सहायता से पहचान करनी है। आइए मानचित्र में हम देखते हैं, एक बार इनको देख लें। भारतीय महाद्वीप में किन किन देशों से मिलकर बनता है, कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है, ये तीन चीज़ें हम देख लें। पहले आप लोगों को पहले पूछा गया है कि अरब सागर में कौन सा द्वीप समूह है। अरब सागर में लक्षद्वीप समूह है, जबकि बंगाल की खाड़ी में आपके अंडमान और निकोबार है। आप लोग इसे जरूर याद रखेंगे। उसके बाद कर्क रेखा के विषय में पूछा गया है। कर्क रेखा देखिए गुजरात, राजस्थान का थोड़ा कुछ हिस्सा इससे, इससे होकर गुजरता है, मतलब राजस्थान के कुछ हिस्से से, थोड़ा से हिस्से से कर्क रेखा होकर गुजरती है। मध्य प्रदेश तीसरा राज्य है, और छत्तीसगढ़ चौथा राज्य है, झारखंड पांचवा राज्य है, पश्चिम बंगाल छठा राज्य है, त्रिपुरा सातवां राज्य है और मिजोरम आठवां राज्य है। ये आठ राज्य हैं जो कर्क रेखा जिनसे होकर गुजरती है, यही पूछा गया था। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था, भारतीय मुख्य भूभाग का दक्षिणतम शीर्ष बिंदु कौन सा है? भारतीय भूभाग का दक्षिणतम शीर्ष बिंदु देखें तो दक्षिण, दक्षिण में आप देख सकते हैं, दक्षिण में कन्याकुमारी है, इसके दक्षिणतम शीर्ष बिंदु कन्याकुमारी है। अगर हम देखें द्वीप समूहों में तो अंडमान निकोबार में इसका दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट आता है, जो 2004 की सुनामी में आप देख रहे थे कि समुद्र के जल से जलमग्न हो गया। अगला प्रश्न है, भारत का उत्तरी और पश्चिमी देशांतर क्या है? भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश क्या है? सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य आप देख सकते हैं, इस तट पर गुजरात है। भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जलसंधि पाक जलसंधि है। भारत के केंद्र शासित प्रदेश, भारत के केंद्र शासित प्रदेशों को हम चर्चा कर लेंगे और भारत के उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर इन सब के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। एक और मानचित्र यहाँ पर लिया गया है। अगर हम भारत के केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो भारत में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। यहाँ पर है जम्मू कश्मीर, इधर को है लद्दाख और साथ ही साथ यहाँ दिल्ली, दिल्ली के साथ ही साथ आप लोगों के हरियाणा और पंजाब की राजधानी चंडीगढ़, चार केंद्र शासित प्रदेश ये हो चुके हैं। जबकि अरब सागर में लक्षद्वीप और यहाँ अंडमान निकोबार छः केंद्र शासित प्रदेश हो चुके हैं। जबकि सातवां हमारा पांडिचेरी है। और हम यहाँ पर चर्चा कर चुके हैं कश्मीर, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अंडमान एवं निकोबार, चंडीगढ़, दमन एवं द्वीप आठवां यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी राजधानी दमन है। अब यहाँ पर प्रश्न बनता है कि जम्मू कश्मीर कब अस्तित्व में आया। जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अस्तित्व में आए जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख, वह 31 अक्टूबर 2019 को, जिससे केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या नौ हो गई थी। लेकिन कुछ समय बाद दमन एवं द्वीप को मिला लिया गया और 26 जनवरी 2020 से दमन एवं द्वीप एक केंद्र शासित प्रदेश हो गए, जिससे जो नौ केंद्र शासित प्रदेश थे वह आठ केंद्र शासित प्रदेशों में सीमित हो गए या नहीं आठ केंद्र शासित प्रदेश हो गए। आगे चर्चा हम करें लक्षद्वीप एवं अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये इसके सब उत्तर थे। आप देख रहे हैं यहाँ पर जो भारत का उत्तरी अक्षांशीय विस्तार है वह सैंतीस डिग्री छः मिनट है, जबकि दक्षिण का विस्तार इसका आठ डिग्री चार मिनट से प्रारंभ होता है। अगर हम देशांतरी विस्तार देखें तो देशांतरी विस्तार अड़सठ अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक है, जबकि इसके पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की लंबाई तैंतीस सौ उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है, जबकि ऐसे अगर हम देखें तो इसकी कुल लंबाई बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। यहाँ से मानक समय लिया गया है इलाहाबाद नैनी से, जो साढ़े बयासी अंश पर है या नहीं साढ़े बयासी देशांतर रेखा पर है। मिर्ज़ापुर उत्तर प्रदेश, इलाहाबाद नैनी भी कह सकते हैं हम। साथ ही साथ जो भारतीय उपमहाद्वीप बनता है वह इन सात पड़ोसी देशों को मिलाकर भारत के साथ बनता है। पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, चीन है, तिब्बत इसी में शामिल है, नेपाल है, भूटान है, म्यांमार है, बांग्लादेश है, ये सब भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा कहलाते हैं। भारत के नीचे आप देख सकते हैं भारत के दो समुद्री पड़ोसी देश हैं, मालदीव एवं श्रीलंका, और नीचे हिंद महासागर है। अपने राज्य के अक्षांश और देशांतर ज्ञात कीजिए। उत्तराखंड हमारा राज्य है। उत्तराखंड का जो अक्षांशीय विस्तार है वह अट्ठाईस डिग्री अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट से प्रारंभ होकर प्रारंभ होकर इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट तक है, इकतीस डिग्री सत्ताईस मिनट तक है। जबकि इसका देशांतरी मान देखें उत्तराखंड का तो देशांतरी मान सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से लेकर सतहत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से लेकर इक्यासी डिग्री इक्यासी डिग्री दो मिनट तक है। इसका जो देशांतरी विस्तार है इक्यासी डिग्री दो मिनट है। जबकि अगर हम देखें तो इसका कुल देशांतरी एवं अक्षांशीय विस्तार अक्षांशीय विस्तार दो मिनट चौवालीस, दो डिग्री चौवालीस मिनट है। जबकि इसका देशांतरी विस्तार हम देखें तो यहाँ पर तीन मिनट, तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट इसका देशांतरी विस्तार है। अगला प्रश्न है, रेशम मार्ग के बारे में सूचना एकत्र कीजिए। यह भी ज्ञात कीजिए कि किस नई विकास योजनाओं द्वारा उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में आवागमन के आवागमन के मार्ग विकसित हुए। आवागमन के मार्ग मतलब आने जाने के मार्ग यहाँ पर दिया गया है। अपने राज्य का विस्तार आप लोगों को खुद लिखना था, जो हमने बता दिया, आप नोट कर सकते हैं। उसके बाद रेशम मार्ग के बारे में आप यहाँ पर जान सकते हैं थोड़ा बहुत, और इससे आप अपने प्रश्न को और अधिक सुदृढ़ कर सकते हैं। रेशम मार्ग चीन एवं भूमध्य सागर के बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का एक महत्वपूर्ण मार्ग है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि रेशम मार्ग किन देशों से या किस मार्ग से होकर गुजरता है, तो भूमध्य सागर से रेशम मार्ग होकर होता है, मतलब रेशम मार्ग भूमध्य सागर में है। रेशम मार्ग चीन एवं भूमध्य सागर के बीच अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का एक महत्वपूर्ण मार्ग है, क्योंकि इस मार्ग से होने वाले व्यापार में रेशम का एक बड़ा हिस्सा होता है। अतः अठारह सौ सतहत्तर में फर्नांडेड वान रिक्टोफेन नामक एक प्रसिद्ध जर्मन भूगोलवेत्ता ने इसका नाम रेशम मार्ग रख दिया। प्रश्न पूछा जा सकता है कि भूमध्य सागर से जो रेशम मार्ग है उसका नाम रेशम मार्ग किसने रखा? जर्मन भूगोलवेत्ता ने इसका नाम क्या रखा? रेशम मार्ग रखा, जिनका नाम था फर्नाडेट फर्नाडेट वान री रिक्टाफेन। पारंपरिक रेशम मार्ग पूर्व और पश्चिम के बीच संबंध के कारण विकसित हुआ, जिससे सांस्कृतिक विरासत के आदान प्रदान को बढ़ावा दिया। हाल के वर्षों में रेशम मार्ग एक बार पुनः समुद्री मार्ग एवं थल मार्ग दोनों मार्गों से प्रयोग किया जा रहा है। ये थे कक्षा नौ पाठ एक, जिसका पाठ का नाम था Bharat Aakar एवं sthiti. किताब का नाम अगर हम कहें तो समकालीन भारत भाग एक से ये चर्चा की गई थी। कक्षा नौ का भूगोल प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने वाले बच्चों के लिए भी इतनी महत्वपूर्ण है कि 2021-22 में जो भी उत्तराखंड में प्रतियोगी परीक्षा हुई, यहाँ से एक या दो प्रश्न जरूर पूछे गए। इसीलिए हम कक्षा नौ का जो ये भूगोल है, इस पर चर्चा करेंगे। पहले चर्चा करेंगे उसके पाठ पर, साथ में उसके पाठ्य पुस्तक में जो प्रश्न उत्तर दिए गए हैं उस पर चर्चा करेंगे और जो तीसरी चर्चा इसकी होगी या नहीं इसके जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर बनते हैं उस पर चर्चा होगी, जिससे कि थ्री टीचर पॉलिसी यहाँ पर हम अपना सकते हैं। मतलब एक ही पाठ को हम तीन तीन बार अगर देखेंगे तो निश्चित तौर पर हमारा वह कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, जो चीज़ उसमें दी गई है वह हमें आसानी से समझ में आ जाएगी। आशा करता हूँ कि जो भी चर्चा हमने की आप लोग इससे समझ पाए होंगे और आप लोगों को निश्चित तौर पर इससे लाभ हो रहा होगा। आप लोग अपने पढ़ाई में व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।